Hello friends, welcome back to my channel Divya pregnancy help. I hope आप सब बहुत अच्छे से होंगे और आपकी गर्भ अवस्था भी बहुत अच्छे से चल रही होगी। साल का अंतिम Chandra Grayhan निकल चुका है, कल लग चुका है, उसकी अपडेट मैंने आपको दे दी थी। अब जो नेक्स्ट ग्रहण लगने वाला है उसके बारे में जानकारी मैं इस video में देने वाली हूँ। अगर आप प्रेग्नेंट हैं तो ये video आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, क्योंकि गर्भावस्था में ग्रहण काल में महिलाओं को बहुत ज़्यादा सावधानी रखनी होती है। कुछ ऐसे काम होते हैं जो कि नहीं करने चाहिए। तो अगर आप गर्भावस्था की जर्नी में हैं तो video को स्किप बिल्कुल मत करेगा, क्योंकि आज मैं आपको बताने वाली हूँ अगले साल यानी कि 2024 में कितने ग्रहण लगेंगे और कब कब लगेंगे। तो 2023 में दो सूर्य ग्रहण और दो Chandra Grayhan लग चुके हैं। अब कोई भी ग्रहण नहीं है दिसंबर तक इस साल में, क्योंकि इस साल के दो महीने बचे हैं। अक्टूबर है ये, नवंबर दिसंबर में कोई ग्रहण नहीं है। इसके बाद नेक्स्ट ईयर ग्रहण है नए साल पे, यानी कि मार्च में। जी हाँ, मार्च में ग्रहण लगने जा रहा है, जो कि होगा Chandra Grayhan. उसकी अपडेट मैं आपको दो तीन दिन पहले दे दूंगी मार्च में। मैं आपको इसलिए एक बार रिमाइंड बता रही हूँ कि अगले साल यानी कि चार पाँच महीने के बाद फिर से ग्रहण लगने वाला है और जो ग्रहण लगेगा वो लगेगा 25 मार्च को। जी हाँ, 25 मार्च को ग्रहण लगेगा। ये सूर्य ग्रहण होगा या Chandra Grayhan, इसकी अपडेट मैं आपको दे दूंगी मार्च महीने में। और क्या टाइम रहेगा, इंडिया में दिखेगा, कितने समय तक इसका असर रहेगा, सारा मैं आपको उस video में बता दूंगी। बाकी मैं अपडेट इसलिए दे रही हूँ ताकि आप याद रखें कि मार्च में भी एक ग्रहण है। उसके बाद 8 अप्रैल को भी एक ग्रहण लगने वाला है, उसकी अपडेट भी मैं आपको दो तीन दिन पहले दे दूंगी ताकि जो गर्भावस्था में महिलाएं हैं उनको याद रहे, क्योंकि क्या होता है इतनी जल्दी बताओ तो आप भूल जाओगे और जो जो सावधानी रखनी है वो आपको याद नहीं रहेगा। देखिए, शास्त्र से काफ़ी टाइम से शास्त्रों शास्त्रों ने इसको मान्यता दी है कि ग्रहण काल में गर्भावस्था वाली महिलाओं को कैंची, चाकू, सुई का यूज़ नहीं करना चाहिए, ना ही नाखून काटने चाहिए, ना ही काले वस्त्र धारण करने चाहिए ग्रहण काल में, ना ही घर से बाहर जाना चाहिए। देखिए, ग्रहण लगता क्यों है? जब ना चंद्रमा, पृथ्वी और सूरज एक ही रेखा में आ जाते हैं ना, आमने सामने, तब क्या होता है, पृथ्वी पर चंद्रमा का प्रकाश नहीं पहुंचता और तब ग्रहण लगता है। ये कुछ अवधि के लिए होता है, जैसे एक घंटा, दो घंटा, चार घंटा। ये डिपेंड करता है कि ग्रहण कब पड़ रहा है और कौन सा ग्रहण है, ये उस टाइम पर ही पता लगेगा। तो मैं आपको मार्च में अपडेट दूंगी कि ग्रहण काल का समय क्या है और इसका सही आ, समय कब ख़त्म होगा, यानी कि इसका सूतक काल कब लगेगा, ये भी मैं आपको अपडेट मार्च में दूंगी। देखिए, क्योंकि ग्रहण होता है तो उससे नौ घंटे पहले सूतक काल लग जाता है। जैसे Chandra Grayhan में नौ घंटे पहले लगता है, सूर्य ग्रहण में बारह घंटे पहले। तो अब जो नेक्स्ट चंद्र नेक्स्ट ग्रहण लगेगा वो लगेगा मार्च में। अब वो सूर्य ग्रहण है या Chandra Grayhan, इसकी अपडेट आपको मार्च में मिलेगी। तब तक आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। मेरे चैनल पे आपको प्रेगनेंसी से रिलेटेड और भी वीडियोस मिलेंगी। अगर आप प्रेग्नेंट हैं तो उन वीडियो से आपको बहुत हेल्प मिलने वाली है। नॉर्मल डिलीवरी के लिए क्या करें, क्या क्या एक्सरसाइज करनी चाहिए, कैसा खान पीन होना चाहिए। और आप अगर प्रेग्नेंट हैं और आप चाहते हैं कि मेरी हेल्दी प्रेगनेंसी हो तो ये वीडियोस को ना और भी स्क्रॉल करके देखोगे ना तो आपको बहुत सारी वीडियोस मिलेंगी। हेल्दी प्रेगनेंसी के लिए क्या क्या डाइट फॉलो करनी है सारा मैंने अपने चैनल पे वीडियोस डाली है, तो आप विजिट कर सकते हो। तो सूतक काल में मैंने आपको कल भी बताया था कि घर से बाहर नहीं जाया जाता है, खाना पीना सूतक काल में खा सकते हो, बस आपने क्या करना है सूतक काल में कैंची चाकू सुई से दूर रहना है। तो मार्च में जब ग्रहण लगेगा उसका सूतक काल लगेगा, तो सूतक काल आपको कितने बजे से कितने बजे तक रहेगा उस टाइम पे अपडेट मिलेगी। बाकी मैं आपको दो बता देती हूँ कि दो ग्रहण लगेंगे, एक मार्च में, एक अप्रैल में, उसके बाद एक सितंबर में है और एक अक्टूबर में है। तो चार ग्रहण लगने वाले हैं 2024 में। पहले दो ग्रहण तो मार्च और अप्रैल में है और बाकी के जो दो ग्रहण है वो सितंबर और अक्टूबर में है। जो लास्ट ग्रहण होगा साल का 2024 का वो 2 अक्टूबर को लगेगा। और इस बार जो ग्रहण लगा है, लास्ट जो ग्रहण था वो लगा था 28 अक्टूबर को, ठीक है। अगले साल 2024 में 2 अक्टूबर को लास्ट ग्रहण होगा साल का। तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करके रखिएगा ताकि जब ग्रहण लगे उसकी अपडेट आपको आ जाए और जो जो काम आपको नहीं करने प्रेगनेंसी जर्नी में उसकी भी अपडेट मैं आपको बिल्कुल बारीकी से बता दूंगी। क्योंकि गर्भावस्था में महिलाओं को खाना नहीं बनाना चाहिए, चाकू कैंची सुई कुछ भी सिलना नहीं चाहिए, ना ही कुछ चॉपिंग करना चाहिए, खाली भगवान का नाम जपना चाहिए। और कोई भी नकारात्मक बातें अपने मन में नहीं लानी चाहिए कि ग्रहण मेरे बच्चे को हानि ना दे, ग्रहण से कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी, ऐसा कुछ नहीं सोचना। शुद्ध विचार रखने हैं और भगवान के आगे प्रार्थना करनी है कि जल्दी से ग्रहण समाप्त हो। और इसके साथ साथ जब ग्रहण समाप्त होता है तो अन्न का दान ज़रूर करते हैं। जैसे आज आप जब सुबह उठे होगे तो मैंने आपको video में बताया है कि पहले अन्न का दान करो, उसके बाद ही खाना बनाओ और ताज़ा खाना खाओ। रात का जो ग्रहण काल का बासी खाना बचा हो उसका सेवन कभी नहीं करना चाहिए। तो अब मैं नेक्स्ट ईयर यानी कि मार्च में आपको ग्रहण काल की अपडेट दूंगी। बाकी प्रेगनेंसी से रिलेटेड आपको वीडियोस रोज़ मिलेंगी मेरे चैनल पे, तो आप रोज़ वॉच कर सकते हैं। चैनल जब आप चलाएं तो उसमें देखिए आपको नीचे स्क्रॉल करोगे ग्रहण के नीचे प्रेगनेंसी से रिलेटेड सारी video होंगी, तो आप उनको देख सकते हैं। और कोई भी आपसे एक सवाल हो मन में तो उसको comment बॉक्स में comment करिएगा, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर दूंगी। comment बॉक्स में जय माता की ज़रूर लिखिएगा। मैं सबके लिए दुआ करूंगी कि सबके बच्चे और माँ हेल्दी रहें, शारीरिक रूप से स्वस्थ रहें और नॉर्मल डिलीवरी हो। तो मिलती हूँ नई video में नई अपडेट के लिए। आप चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा क्योंकि मार्च में भी ग्रहण लगने वाला है और अप्रैल में भी ग्रहण लगने वाला है। तो चलिए फिर नए टॉपिक में मिलते हैं। Bye bye.